हालो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ मेथी के पराठा की रेसिपी शेयर कर ली हूँ उसके लिए मैंने मेथी को उसकी डंडी से लग कर लिया है उसकी पत्यों को मैंने चुन लिया है अब उन पत्यों को मैं फाइन चॉप करूँगी क्योंकि हमें इसे आटे मी टाल करके गुथना है इसलिए मैंने जितनी भी पत्तियों को लिया था मैंने उन पत्तियों को अच्छे से दो से तीन बार मैं उसको चॉप करूंगी और बिल्कुल ही वो महीन हो जाएंगे अब दीखे हमारे मेथी के पत्ते बिल्कुल कटी तियार हो गए हैं अब हम आटा लगाएंगे मैंने एक कटोरी मेथी का पत्ता मैंने लिया था और मैंने इसमें दो कटोरी मैंने आटा लिया है इसमें मैंने हल्दी और नमक, स्वादांसर नमक और हल्दी एड़ किया है अब हम इसमें अपनी मेथी के पत्तों को डाल देंगे जो मैंने चॉप करके रखा था और मैंने इसमें थोड़ा सा दही डाला है और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे अगर आपके पास दही नहीं है तो अगर आपके पास मठा है या चांच है तो आप वो भी डाल सकते हैं इसमें और अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आप प्लेन पानी से भी इसका आटा लगा सकते हैं लेकिन दही डालने से इसका तेस्ट तरच्छा होता है और अगर आपके पास फ्रीज में मलाई पड़ी है तो आप मलाई भी इसमें डाल करके इसका आटा लगा सकते हैं हमें इसका आटा बिल्कुल रोटी का जैसे हम आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसा ही आटा लगाना है देखे मैंने आटा लगा दिया है और इसको हम एक घंटे के लिए रख देंगे अब हम इसकी छोटी छोटी नीम्बू के बराबर हम इसकी लोईया बनाएंगे देखे मैं इसको कितनी छोटी छोटी मैं इसकी लोईया बना रही हूँ और हम इसको हलका सा दबा देंगे मैं अपने सारे आटे की जैसे जो बिगनर्स हैं उनके लिए एजी होगा कि वो सारे आटे की सबसे पहले न मैं बना लें और लोई बनाने के बाद उसको पूडी के जितनी बड़ी पूडी बनती है उतना बड़ा उसे बेल लीजे और उसके उपर आप ओयल क्रीज कर दीजे देखे मैंने सारे अपने जितना ही मैंने बनाई थी मैंने सारे मिती पराटों पर मैंने ओयल क्रीज कर दिया है अब हम एक पूरी के पर दूसरी पूरी को लगाएंगे उस पर थोड़ा सा आटा इस्प्रेंकल कर दिया है और इसको हम एक दूसरे से जोड़ देंगे जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने इसको अच्छे से दबा दबा करके इसको हलका सा बहुत ज़्यादा हमको नहीं दबाना है हलका सा दबा करके हम इसको जोड़ देंगे अब हम इसको थोड़ा सा आटा लगाएंगे और इसको हम बेलेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इसको बेल रही हूँ और आप इसको जितना पतला चाहें उतना बेल सकते हैं क्योंकि इसमें दो रूटिया है और आपको बेलने में कोई दिक्कत नहीं होगी और ये सिक्के देखेगा कितने बढ़ियां होते हैं ये बढ़ियां एकदम बहुत ही बढ़ियां सिक्के आते हैं अब देखे हमारी रूटि अब हम इसको तवर गरम कर लिया है मैंने अब मैं इस पे अपनी रोटियों को एक एक करके बेल करके डालती चली जाओंगी और मेरे को आज बहुत तेज आपको नहीं रखनी है हमारी आज बिल्कुल लोटू मीडियम फ्लेम ही रहेगी जिससे की हमारी रोटियां जलेना और अंदर तक अच्छे से सिख जाएं अब देखे मैंने दोस्री रोटि भी बेल लिए है अब मैं तीसरी भी जुड़ा रोटि को बेल देए हूँ अब हमें लोई काटने की जंजट नहीं है कुछ करने का जंजट नहीं हम फटा फट वहां सेखते रहेंगे और इधर हमने सारी अपनी रोटियों को बेल सकते हैं अब देखे जब तक हम इसको बेल रहे हैं तब तक हम दूसरी रोटि को अपनी रोटि को भी देख रहे हैं इसको भी हम उलट परट देंगे देखिए हमारी रोटी हलकी सी सिखनी लगी है अब हम इसकी एक साइड में हमने ओयल लगा दिया है आप इसमें चाहिए तो सरसूं का तेल लगा सकते है मूमफली का तेल लगा सकते है रिफाइंड ओयल लगा सकते है खी लगा सकते है बट लगा सकते है जो भी आपके पास अवेलिबर हो आप वो लगाईए वैसे ये बटर लगाने पर बहुत ही टेस्टी बनता है बटर रोगी लगाएंगे तो ये टेस्ट बहुत ही इंहांस करता है लेकिन मैंने इसमें मुफली का तेल से मैं बना रही हूँ सरसों के तेल में भी अच्छे बनत है यह ह्मारा मेतिका पराठा अच्छे से सिख एक बारस है अब कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे घर में काफी सारे बच्चे दो तीन बैठ गया है हमें दीकर होती है कि हम एक पराठा एक को दें तो एक को पहले बिठागे खिलाएं, फिर दूसरे को बिठाएं, ऐसे हमें ये ईजी रहेगा, कि हम एक साथ, दो बच्चों को, एक पराठा, या दो लोगों को हम एक पराठा सर्फ कर सकते हैं, अब मैंने दूसरा पराचा भी डाल दिया है, इसको या मैंने एकर से सेका है, दूसरी तरफ भी मैं इसको सेक करए कि मैं इसके जहलका सा ऑईल क्रीस कर रही हूं. या आपके निपएंचर डिपेंड करता है, आप जाधा ऑईल डालना चाहते हैं या कम, मैं बहुत ही हलका ते लगाती हूँ क्योंकि मेरे अक्सर पराठा बनता है इसलिए मैं तेल बहुत ज़्यादा यूस नहीं करती हूँ अब देखिए हमारे एक साइट से पराठा चैसे सिख गया है अब दूसरी तरफ से भी सिख रहा है और ये हलका सा फुल भी रहा है देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारे मेती का पराठा अब हम इसको फिर से लटके सेखेंगे इसको हमें ऐसे ही धीमी धीमी दबा दबा के पल्टे से दबा करके हमको अच्छे से चार ओर से कहीं से कच्चा नहीं जाए ये ध्यान देते हुई हम इसको अच्छे से सेखेंगे देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा लग रहा है और मैं आपको इसे दिखाऊंगी कि आपको सर्फ कैसे करना है और कैसे ये इसके दोनों लेयर अलग होते हैं अब ही मैं आपको बना जीूँ अब फिर मैं आपको इसको निकाल के भी अलग अलग दिखाऊंगी कि ये कैसे अलग भी हो जाते हैं एक दूसरे से ये देखेगे कितने अच्छे बनकिए अब देखे हमारा अक एक पराठा देखे कैसे अलग हो जाता है यह देखे, यह दो पराथे एक सट निकल गए इसी तरह से हम अपने सारे पराथों को मैं रहे एक सट बना के रख दिया था अब मैं उनको एक एक करके अलग अलग करके रख रही हूँ इस तरह के से आप एक सार दो तीन लोगों को जितने भी लोगों को बैट जाएंगे आप उनको easily खिला लेंगे और बहुत ही बढ़ी हाई पराटे बंगे आते हैं आप एक बार इस तरह से पराटा जरूर ट्राइ कीजेगा और मुझे बताईएगा कि आपको यह कैसा लगा यह बहुत ही टेस्टी लगता है इसलिए आप इससे देखना पसंद करेंगे और जरूर देखीगा लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलीगा